कुष्ठ रोग और कोढ़, कोढ़ जैसे आपके शब्द से ही लग रहा है और ये समाज में जो चीज़ें हैं कि कोढ़ी एक शब्द था जिसके लिए अब तो नहीं, इक्कीसवीं शताब्दी में तो हम लोग अच्छे से हैं कि ये बीमारी ऑलमोस्ट इरेडिकेशन की ओर है, कम दिखती है। लेकिन पिछली शताब्दी में जब ये Leprosy और कोढ़, कोढ़ शब्द से ही लोग भयभीत हो जाते थे, गांव के गांव उनको किनारे कर देते थे जो लोग इस तरीके की बीमारी से ग्रसित होते थे। तो ये बीमारी जो है Leprosy, ये एक तरीके की बैक्टीरिया से होती है और उस समय भी लोगों को पता चला था, लेकिन चूंकि इस तरह मीडिया और लोग जागरूक नहीं होते थे तो उसको वो शाप समझते थे कि उस वो शापित हो गया व्यक्ति, तो शापित हो गया तो उसको फिर किनारे कर देते थे, गांव से बाहर बैठा रहता था। लेकिन अब हमें पता है कि ये एक तरीके का बैक्टीरिया है, जैसे टीबी है एक बैक्टीरिया, उसी ग्रुप का एक माइकोबैक्टीरियम लेप्रा एक बैक्टीरिया है जिसकी वजह से ये बीमारी होती है, जो कि स्किन, स्किन का डिस्फिगरेशन होता है और नर्व एंडिंग्स जो नर्व्स पर डैमेज करते हैं, तो इसकी वजह से उंगलियां टेढ़ी मेढ़ी और ये सब चीज़ें होती हैं। लोग जब ये बीमारी हो तो इसका इलाज करते हैं, जब उनका थोड़ा सा इलाज में इसमें देरी हो जाती है लोगों की, शुरू में नहीं पहुंच पाते हैं। जब कोई सिम्टम ज़्यादा पहुंच जाता है तो लोग इलाज करते हैं। अब तो ऐसी स्थिति नहीं है, लेकिन आज से चालीस पचास साल पहले ऐसी स्थिति थी। लेकिन इसका इलाज पूरा है और लोग अक्सर इलाज पूरा नहीं करते हैं। जैसे छः महीने का इलाज बताया जाता है, उनको आराम मिलने लगा, वो हट जाते हैं। तो इससे जो है ये इलाज उस जो कंप्लीट इलाज नहीं हुआ है जिससे, उससे वो दूसरे को फैल जाता है। तो इससे ये देखना पड़ेगा कि इलाज जो भी करें वो कंप्लीट करें। ऐसे लक्षण होते हैं कि स्किन का जो होता है सोर होता है, घाव बन जाता है, लम्प्स बन जाते हैं जॉइंट्स पे, नर्व डैमेज होता है, सनसनाहट मतलब जो सेंसिटिविटी है वो ख़त्म हो जाती है। नीडल से हम लोग प्रिक करते हैं तो वो सेंसिटिव नहीं रहती है वो जगह, पैचेस बन जाते हैं और मसल्स वीकनेस हो जाती है, आईब्रोज कम होने लगते हैं। ये सब चीज़ें इसके लक्षण में हैं। लेकिन आ, देखा गया है कि अब ये सब चीज़ें सरकारों के अथक प्रयास से, आ, लोगों के जागरूक होने से, दवा करने से, मेडिसिन चूँकि इसकी हंड्रेड परसेंट दवा है और हंड्रेड परसेंट क्योर हो जाता है, तो ये सब चीज़ें समाज में बहुत कम हो गई हैं और अब बहुत ढूंढने से कभी कभार मिलते हैं। हम लोग जाते हैं तो जैसे Leprosy के जो पार्ट लिम्स के लिए जो पैर ख़राब हो जाते हैं और इसके लिए तो कहीं भी हमें तो इधर दो चार सालों से नहीं दिखते हैं। इसका मतलब ये बीमारी काफ़ी कंट्रोल में है और लोगों के जागरूकता अभियान से और दवा हो जाने से सही समय पे इलाज हो जाता है, तो उससे काफ़ी कुछ अंतर पड़ा है।
जैसा कि Leprosy के बारे में यह है कि इसका इलाज 100% क्योर है, निश्चित रूप से ये इलाज करने का है, लेकिन सही समय पे अगर व्यक्ति पहुंच जाता है। लेकिन अब जागरूकता इतनी हो गई है और हमारी हेल्थ सेक्टर इतना अच्छा हो गया है कि लोग जल्दी आ जाते हैं और हमारे पास इसके मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट है, एमडीटी कहते हैं उसको। कुछ ऐसे तरीके के हैं, वो डॉक्टर देखते हैं, स्किन के स्पेशलिस्ट हैं, वो देखते हैं। कुछ दवाएं छः महीने की चलती हैं, कुछ दवाएं दो साल के लिए चलती हैं और वो अलग अलग कैटेगरी बनाई जाती है। टेस्ट होते हैं, टेस्ट के बाद से डिसाइड हो जाता है कि Leprosy ही है, तो उसके बाद से उसका इलाज हो जाता है। जो र्यूमर्स होते थे अन्य बीमारियों की वजह से, अब वो र्यूमर्स चूँकि ख़त्म हो गए, समाज इसको एक्सेप्ट करने लगा है कि यह भी एक बीमारी है। तो जब एक समाज किसी भी बीमारी को बीमारी की तरह एक्सेप्ट करेगा तो हम उससे ज़्यादा तरीके से लड़ सकते हैं और जीत सकते हैं। जब हम समाज उसको एक स्टिग्मा बना लेता है किसी भी बीमारी को, तो लोग छिपाने लगते हैं और जब छिपाते हैं तभी वो बीमारी अपने सीवियरिटी में बढ़ती है, अपने इलाज का अंतिम चरण में जब हो जाता है तो लोगों को पता चलता है, उससे इलाज में बहुत कठिनाई आती है। Leprosy को ठीक होने के पीछे कारण यही है कि पिछले सालों में लोग तुरंत अस्पताल में आए हैं और उसका बहुत अच्छा एंटीबायोटिक आया है और उसके इलाज भारत सरकार ने, प्रदेश सरकार ने इलाज मुफ्त उपलब्ध कराया है। पूरी दवा उनको एक दी जाती है, जितने दिन का कोर्स होता है वो अगर दवा खा लें, बीच में बंद नहीं करनी है दवा। सबसे खास बात ट्यूबरक्लोसिस और Leprosy का यही है कि दवा बीच में नहीं बंद करनी है। थोड़ा सा आराम हो जाता है लोगों में, लक्षण कम हो जाते हैं तो वो इलाज बंद कर देते हैं, जिससे लक्षण फिर बढ़ बहुत बढ़ जाता है और उससे रेजिस्टेंस पैदा होते हैं बैक्टीरिया के ऊपर, तो हम उसको लड़ने में थोड़ी सी कठिनाई प्राप्त होती है। कुष्ठ रोग से बचने के लिए सिर्फ और सिर्फ यही है कि जितनी जल्दी अगर कोई चकत्ता शरीर में आ रहा है या कोई चीज़ उसको लग रहा है कि सुन्न पड़ा रहा है, कोई स्किन का कोई पार्ट सुन्न पड़ रहा है, तो तुरंत डॉक्टर के पास संपर्क करे, इधर उधर ना भटके। कहीं भी लोग छोटे जगहों पे देखा गया है इसके चक्कर में ओझाओं और भूत प्रेत वालों के चक्कर में ज़्यादा इसके लिए पड़ते हैं, इसमें नहीं पड़ने की ज़रूरत है। जो भी हमारे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं, और इतने अब तो चेन ऑफ हॉस्पिटल्स और हॉस्पिटल की गुणवत्ता इतनी अच्छी हो गई है, कहीं भी वो जाएं, एक सिंपल सा टेस्ट होता है, उस टेस्ट को करेंगे और ये निर्धारित हो जाएगा कि Leprosy है या नहीं है। अगर तो अर्ली डिटेक्शन इसका सबसे महत्वपूर्ण रोल है और उसका कांटेक्ट में ना लोग रहें, जिसको है उससे थोड़ा सा दूर रहें, इलाज शुरू कर दें, उसके बाद से वो समाज में फिर से ठीक से रह सकते हैं।
कुछ बीमारियों के तरह से बहुत सारी भ्रांतियां कुष्ठ रोग के बारे में भी फैलाई गई थी। हमारा साक्षरता दर कम होता है तो इस तरीके की भ्रांतियां समाज में बहुत ज़्यादा फैलती हैं। हमारी साक्षरता दर अब ज़्यादा अच्छी है, हम एक्सेप्ट करते हैं, हमारी सोच वैज्ञानिक होती जा रही है, हम लोगों की बातें सुन रहे हैं, वैज्ञानिकों की बातें हम सुनते हैं और जब सुनते हैं वैज्ञानिकों की बातें तो हम उन भ्रांतियों से कोई मतलब नहीं रहते। भ्रांतियां हमेशा, जैसे इस समय व्हाट्सएप क्रांति आई हुई है तो व्हाट्सएप से इतनी सारी चीज़ें होती हैं, वो सारी भ्रांतियां में ही होती हैं। लेकिन जब हम अपना साइंटिफिक अप्रोच दिखाते हैं, उसमें से जो चीज़ें अच्छी हों, जो ठीक हों, वो हम अपना लें। उसी तरीके से आ, बहुत हंसने वाली बात होती थी कि Leprosy के बारे में ये कहा जाता था कि ये बहुत ही ऐसी चीज़ है कि अगर हो गया तो उंगलियां सड़ जाएंगी और टूट के निकल जाती थी। ऐसी कोई बात नहीं है, अगर हम समय पे पहुंच जाएं और इलाज कर लें तो कुछ भी नहीं होता है। ये कहा जाता था कि Leprosy बहुत भयंकर कॉन्टाजियस, छुआछूत की बहुत हाईली कॉन्टेजियस है, तो ऐसा नहीं है। फैलती है, छुआछूत से हो जाती है, लेकिन अगर हम इलाज करते हैं और एंटीबायोटिक लेते रहें तो उस तरीके से ये नहीं फैलती है। इसके लिए ये कहा जाता है कि उसको अलग रखकर, जैसे एक ट्यूबरकुलोसिस था, जब तक हम एंटीबायोटिक नहीं ढूंढे थे तो तपेदिक तपेदिक के रूप में ट्यूबरकुलोसिस को भी हम लोग पहाड़ पे और अलग अलग जगहों पे भेज देते थे, घर से दूर रहें। वो उस समय की ज़रूरत थी, आज की ज़रूरत नहीं है। इसको अलग रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, इलाज करने की बस ज़रूरत है। एंटीबायोटिक चल रही है, डॉक्टर को इलाज करें और जितना निर्धारित डोज में, जितने निर्धारित समय तक डॉक्टर कहें उतने निर्धारित डोज और समय पे वो दवा लेनी है। इससे Leprosy हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाती है। Leprosy किसी भी तरीके की ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो शापित बीमारी है, ऐसा कोई बीमारी नहीं है। ये एक तरह से बैक्टीरिया से है, जैसे बैक्टीरिया से ट्यूबरकुलोसिस है, बैक्टीरिया से टाइफाइड है, इसी तरीके से ये भी एक बैक्टीरिया की बीमारी है। इसमें कोई भी चीज़ र्यूमर वाली बातें नहीं है, होनी चाहिए। जैसे ही हो, किसी को भी संपर्क में आए, कोई जानता हो कि उसको धब्बा पड़ रहा है, उसकी सेंसिटिविटी ख़त्म हो रही है, स्किन की सेंसिटिविटी ख़त्म हो रही है, तो वो तुरंत इलाज के लिए जाए, डॉक्टर के पास जाए। और डॉक्टर्स की संख्या बहुत बढ़ गई है, लोग इलाज कर रहे हैं और हंड्रेड परसेंट इसकी इसका इलाज है। इसलिए इसमें घबराने और डरने जैसी तो कोई चीज़ है ही नहीं।